VK Mishra present. हमारे चैनल पर बने रहने के लिए हमारे चैनल को लाल बटन दबा करके सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन घंटी दबाएं।
जय श्री राधे कृष्ण। आप सभी का हमारे YouTube channel पे बहुत बहुत स्वागत है। यूं ही ज्ञानवर्धक जानकारियां प्राप्त करने के लिए हमारे इस चैनल को लाल बटन दबा करके सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन घंटी दबाएं ताकि मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। आइए सुनते हैं आज bhom pradosh vrat की कथा। जो भी भक्त सच्ची श्रद्धा, नियम व निष्ठा के साथ प्रदोष का व्रत करते हैं, भगवान शिव और माता पार्वती की कृपा से और हनुमान जी की कृपा से उनके सभी कष्ट दूर हो जाते हैं और भगवत कृपा उनके ऊपर सदा बना रहता है। pradosh vrat में प्रदोष काल के दौरान भगवान शिव का पूजन करना चाहिए। ये सुनते हैं pradosh vrat की कथा। सबसे पहले तो भगवान शिव का ध्यान करें। बोलिए प्रेम से भगवान भोलेनाथ की जय, माता पार्वती की जय। हे भगवान भोलेनाथ, आप करोड़ों चंद्रमा के समान कांतिवान, त्रिनेत्रधारी, मस्तक पर चंद्रमा का आभूषण धारण करने वाले, पिंगल वर्ण के जटाजूटधारी, नीलकंठ महादेव तथा अनेक रुद्राक्ष मालाओं से सुशोभित वरद हस्त त्रिशूलधारी, नागों के कुंडल पहनने वाले, व्याघ्र चर्म धारण किए हुए भगवान भोलेनाथ हमारे सारे कष्टों को दूर करे और सुख समृद्धि प्रदान करे। बोलिए प्रेम से भगवान भोलेनाथ की जय। बहुत समय पहले की बात है कि एक नगर में एक वृद्धा निवास करती थी। उस वृद्धा का एक मंगलिया नामक पुत्र था। वृद्धा की हनुमान जी के ऊपर बड़ी गहरी आस्था थी। वह प्रत्येक मंगलवार को भक्ति और श्रद्धा के साथ नियम पूर्वक व्रत रखकर हनुमान जी की आराधना किया करती थी। उस दिन वह न तो घर को अपना लीपती थी और न ही मिट्टी खोदती थी। वृद्धा को व्रत करते हुए अनेक दिन बीत गए। एक बार हनुमान जी ने उसकी श्रद्धा की परीक्षा लेनी चाहिए, तो हनुमान जी ने साधु का वेश धारण कर उस बुढ़िया के घर पहुंच गए और वहां जाकर के उसके दरवाजे से पुकारने लगे कि अरे है कोई हनुमान भक्त जो हमारी इच्छा को पूर्ण कर सके। ऐसी पुकार को सुनकर वृद्धा अपने घर से बाहर आई और आकर के उस साधु रूपी ब्राह्मण से बोली कि आज्ञा महाराज, साधु वेशधारी हनुमान जी बोले कि हे देवी, मैं बहुत भूखा हूँ और मैं भोजन करना चाहता हूँ। एक काम कर, तू थोड़ी जमीन लीप दे। इस बात पर वृद्धा बहुत दुविधा में पड़ गई। अंततः उसने हाथ जोड़कर साधु रूपी हनुमान जी से बोला कि हे महाराज, आप लीपने और मिट्टी खोदने के अतिरिक्त आप कोई और दूसरी आज्ञा हमें प्रदान करें, मैं उसे अवश्य पूर्ण करूंगी। तो साधु ने उस वृद्धा से प्रतिज्ञा पहले करवाई। उससे तीन बार प्रतिज्ञा कराने के बाद और कहा कि अब तुम अपने बेटे को बुला लाओ, मैं तुम्हारे बेटे के पीठ पर आग जलाकर भोजन बनाऊंगा। इस बात पर तो वृद्धा के पैरों से मानो जमीन खिसक गई, परंतु वह वृद्धा प्रतिज्ञाबद्ध होने के कारण उसने अपने पुत्र को बुलाया और बुला करके उस साधु रूपी हनुमान जी के सुपुर्द कर दिया। मगर साधु रूपी हनुमान जी ऐसे ही मानने वाले नहीं थे। उन्होंने वृद्धा की परीक्षा के लिए वृद्धा के हाथों से ही मंगलिया को पेट के बल लिटवाया और उसकी पीठ पर आग जलवाई। आग जलाकर दुखी मन से वृद्धा अपने घर के अंदर चली गई कि अब तो मेरा बेटा नहीं जिएगा। उधर भोजन बनाकर साधु ने वृद्धा को बुलाकर कहा कि तुम अब अपने मंगलिया को पुकारो ताकि वह भी आकर भोग लगा ले। इस पर वृद्धा अपने बहते हुए आंसुओं को पोंछकर बोली कि हे महाराज, अब उसका नाम लेकर मुझे और कष्ट ना पहुंचाओ, मुझे बहुत दुख हो रहा है। लेकिन साधु के बार बार कहने पर वह वृद्धा मंगलिया को पुकारने लगी। मंगलिया को जैसे ही उसके नाम से पुकारी, उसी समय मंगलिया दौड़ा दौड़ा वहां आ पहुंचा। मंगलिया को जीवित देखकर वृद्धा को बहुत सुखद महसूस हुआ और उसके आश्चर्य का ठिकाना न रहा। वह साधु के चरणों में जाकर गिर पड़ी। इस पर साधु अपने वास्तविक रूप में प्रकट हो गए। जब देखा तो हनुमान जी को अपने घर में देख वृद्धा का जीवन मानो सफल हो गया। हनुमान जी भगवान शिव के ग्यारहवें रुद्र अवतार माने जाते हैं। मंगल प्रदोष व्रत से शंकर, हनुमान, रुद्र आदि सब प्रसन्न होते हैं और माता पार्वती इसी तरह अपने भक्तों के ऊपर अपना कृपा दृष्टि बरसाती हैं और उन्हें कृतार्थ करती हैं। तो बोलिए प्रेम से भगवान भोलेनाथ की जय, माता पार्वती की जय, हनुमान जी की जय। प्रदोष का व्रत संध्या काल प्रदोष काल के समय करना चाहिए। प्रदोष काल का समय होता है शाम चार बजकर पचास मिनट से लेकर के शाम सात बजे के बीच का समय, वह प्रदोष काल का होता है। जो भी जातक प्रदोष का व्रत करते हैं उन्हें दिन भर व्रत उपवास रहना चाहिए और प्रदोष काल से कुछ समय पूर्व ही स्नान करके शुद्ध वस्त्र धारण करें। सफेद वस्त्र इस दिन धारण करके भगवान भोलेनाथ के मंदिर में जाकर के, नहीं तो घर पे ही अच्छा सा मंडप बना करके वहां पे आसन लगा करके कुशा के आसन पर बैठे। उसके बाद भगवान भोलेनाथ और माता पार्वती का पूरे विधि और विधान के साथ पूजन करे और हनुमान जी का पूजन करे। भगवान भोलेनाथ ही एक ऐसे देव माने जाते हैं जो कि थोड़े से जल से ही प्रसन्न हो जाते हैं और अपने भक्तों के ऊपर अपना कृपा दृष्टि बरसाते हैं। तो भगवान भोलेनाथ का जल से अभिषेक करे, फिर भगवान भोलेनाथ के ऊपर पंचामृत चढ़ाए, उन्हें पंचामृत से स्नान कराए। उसके बाद फिर शुद्ध गंगा जल से उन्हें स्नान कराए। उसके बाद भगवान भोलेनाथ के ऊपर वस्त्र चढ़ाए। उसके बाद भगवान भोलेनाथ को यज्ञोपवीत चढ़ाए, उन्हें अक्षत, चंदन, पुष्प, पुष्पों की माला चढ़ाए। भगवान को भांग, धतूरा, बिल्वपत्र चढ़ाए। बिल्वपत्र चढ़ाते समय बिल्वपत्र पे राम का नाम लिख ले तो यह अनंत पुण्य फल दायक होगा। और इस मंत्र का जप करे, ओम त्रिदलम त्रिगुणाकारम त्रिनेत्रम च त्रिधायुधम त्रिजन्म पाप संहारम बिल्वपत्रम शिवार्पणम। जो भी भक्त सच्ची श्रद्धा के साथ भगवान भोलेनाथ के ऊपर बिल्वपत्र अर्पण करते हैं उनके तीन जन्मों के पाप नष्ट हो जाते हैं। तो भगवान भोलेनाथ को बिल्वपत्र तीन पत्तों वाला अवश्य चढ़ाए। उसके बाद भगवान को धूप और दीप दिखाएं। अनेक प्रकार का नैवेद्य भगवान के ऊपर अर्पण करें। नैवेद्यांते आचमनीयम जल चढ़ाए। नैवेद्य चढ़ाने के बाद जल अवश्य चढ़ाए। उसके बाद भगवान के ऊपर दक्षिणा चढ़ाए। pradosh vrat का कथा श्रवण करे और उसके बाद आरती करे। अगले दिन जा करके सुबह उठ करके स्नान करके भगवान का पूजन करने के बाद ब्राह्मणों को भोजन कराए, उन्हें दान दक्षिणा दे, गरीबों को भोजन कराए, तो यह बहुत ही अनंत पुण्य फल दायक होगा। तो आशा करता हूं कि यह जानकारी आपको अच्छा लगा हो। ऐसे ही जानकारियां प्राप्त करते रहने के लिए हमारे इस चैनल को लाल बटन दबा करके सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन घंटी दबाएं ताकि मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। वीडियो को लाइक और अपने मित्रों तथा दोस्तों के साथ शेयर करें। सुखी रहें और स्वस्थ रहें। जय श्री राधे कृष्ण। धन्यवाद।